नमो नाराइन मित्रो कैसे हैं आप सब मुझे उमीद है आप सब ही अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे एबम मजे में होंगी दोस्तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि टी नाम वाले जातक एबम यू नाम वाले जातक यदी साधी करते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में इस पेशल दुनिया को आपको सब्सक्राइब कर देना है एबं वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है उसके बाद वीडियो को ध्यान से सुनना है, तो आईए अब वीडियो की सुरुवात करते हैं। मित्रो टी नाम वाले ज्यातक एबम यू नाम वाले ज्यातक यदी किसी भी प्रकार के संबंध में आते हैं, तो आप दोनों के बीच में अनुकूलता बहुत ज्यादा होती है, इस नाम के जो ज्यातक होते हैं, वो अपने अपने जीबन में एक दूसरे के विचारों से, एक दूसरे के दूसरे के द्रिश्टी कोन से, बहुत ज्यादा सहमत होते हैं, वो अपने जीबन में एक दूसरे की बातों को अनसुनी करना या एक दूसरे की बातों को काटना पसंद बिल्कुल भी नहीं करते हैं, एबम हमेशा अपने जीवन में एक दूसरे के प्रती बहुत जयादा प्रभावित होते हैं हमेशा अपने जीवन में एक दूसरे के विचारों से बहुत जयादा आकरसित होते हैं लेकिन इसके अलाबा यदी यू नामबालों की बात करें तो यू नामबाले जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीबन में सुवतंत्र होना आजाद होना बहुत जयादा पसंद करते हैं। एबम कभी भी अपने जीवन में अपने सुवतंतरता के साथ में अपनी आजादी के साथ में कोई भी समझोता करना पसंद बिल्गुल भी नहीं करते हैं। एबम हमेशा अपने जीवन में अपनी आजादी को सबसे पहले एबम सबसे जयादा महत्तु देते हैं। वैसे इसके अलाबा इस नाम के जोभी जातक होते हैं वो सबहाब से बहुत जयादा गुसेल, बहुत जयादा क्रोधी होते हैं। एबम हमेशा अपने जीवन में छोटी मोटी बातों पर बहुत जयादा क्रोध, बहुत जयादा गुसा करते हैं। एबम ऐसे समय में आप दोनों के बीच में आपसी तनाब, आपसी मन मुटाब बहुत जयादा होता है लेकिन मित्रों इसके अलाबा यदी टी नाम वालों की बात करें तो टी नाम वाले जो भी जातक होते हैं वो परिवर्तन सील होते हैं एबम हमेशा अपने जीबन में कुछ नया, एबम कुछ अलग करने का पडियास बहुत जयादा करते हैं एबम ये हमेशा अपने जीबन में जोखिम लेना, रिस्क लेना बहुत जयादा पसंद करते हैं कभी भी अपने जीबन में जोखिम लेने से घबराते नहीं हैं क्योंकि इनका जो confidence label होता है वो बहुत जयादा मजबूत होता है मित्रो T नाम वाले जातक एबम U नाम वाले जातक इन दोनों के बारे में इतनी बातें जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो बहुत जयादा मजबूत रहेगा यानी कि आपको शाधी अबस्य करनी चाहिए दोस्तों मुझे उमीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में इस पेशल दुनिया को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा एबं वीडियो के नीचे में जय बाबा भेरब आप कमेंट अब इससे कर दे एबं वीडियो हर जगह से यर कर दे तो हम सम मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद